Welcome to technical sheza. और आखिरकार जिस वीडियो का मुझे सबसे ज़्यादा इंतज़ार था, आपको नहीं मुझे सबसे ज़्यादा इंतज़ार था, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके लिए YouTube इस्तेमाल करना एकदम आसान होने वाला है और आप ऐसे चुटकियों के अंदर जो है कामयाब होने वाले हो। तो इस वीडियो को ख़ास तौर पे मैंने बनाया उन लोगों के लिए जिनके पास कंप्यूटर और लैपटॉप वो अवेलेबल है। अगर नहीं है तो कोई इसमें इतना मसला नहीं है, लेकिन बस ये वीडियो आपके लिए नहीं है, ठीक है। तो अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कुछ ऐसी पांच extensions है जो कि आप अपने YouTube के साथ अटैच कर लोगे ना, तो सीरियसली बता रही हूँ आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। और इसके अलावा दो extension मैं आपको और बताऊंगी जो कि यूट्यूब से रिलेटेड है भी और आपके बहुत फ़ायदे के लिए भी है। तो शुरू करते हैं आज की सबसे पहली extension जो कि है विड आई क्यू। आपको करना क्या है, जस्ट क्रोम के ऊपर जाओ और विड आई क्यू लिख लो या फिर आप विड आई क्यू extension लिख लो, ठीक है। दोनों में से जो चीज़ भी लिखोगे आपके सामने जो है वो शो हो जाएंगी। और जो है आपको जब जिस वेबसाइट पे लिखा हुआ ये नज़र आए विड आई क्यू extension, आप उसके ऊपर जा सकते हो। और जैसे ही आप सबसे पहली वेबसाइट ओपन करोगे तो यहाँ पर extension आपके पास आ जाएगी। ऐड टू क्रोम करके ऐड extension के ऊपर आप क्लिक कर देना तो यहाँ पर आपके पास जो extension है वो डाउनलोड हो जाएगी और ऊपर से जाकर आप उसको पिन कर सकते हो अपने पास। यहाँ पर extension जो है वो डाउनलोड हो चुकी है और ये जो है वीडियो के साथ लग चुका हुआ है। यहाँ पर आके आप लॉगिन विद गूगल कर लो। लॉगिन विद गूगल करोगे तो यहाँ पर आपको बेटर रहेगा, दूसरी तरह से करोगे तो वो ज़रा आपको डिफ़िकल्टी होगी। यहाँ पर मैं अपनी जो है एक जीमेल मैंने अलग रखा हुआ है, मैं हर चीज़ के लिए वही लॉगिन करती हूँ ताकि अगर उस जीमेल को कुछ हो भी जाए इन केस तो इससे मेरे चैनल या मेरे बैलेंस को कोई फ़र्क ना पड़े। अच्छा, तो जैसे ही अब मैं आ, कर लूँगी extension को, लॉगिन भी कर लिया मैंने, डाउनलोड भी कर लिया और लॉगिन भी कर लिया, ठीक है। तो ये जो extension है ये आपके पास शो होनी शुरू हो जाएगी और जैसे ही आपके पास शो होगी ना तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, आपको ये कीवर्ड्स देती है, आपको वीडियो की रेटिंग देती है, आपको ये बताती है वीडियो के ऊपर पर आवर कितने ज़्यादा आप व्यूज़ मिले हैं। और ये सिर्फ आपको नहीं, अप, मतलब आपको अपना नहीं बना बताती, ये आपको हर उस वीडियो को बताएगी जो कि आप देख रहे हो। यानी कि अब सिर्फ आप अपने चैनल पर ही नहीं, अपने दोस्तों के चैनल पर भी नज़र रख सकते हो कि उनकी ग्रोथ कितनी हो रही है और किस तरह से हो रही है। चैनल के सारे टैग्स आपको बता देगी, वीडियोस के सारे टैग्स आपको बता देगी, ये बता देगी कि वीडियो के अंदर आ, कार्ड्स लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए, और भी बहुत सारी चीज़ें आपको ये बता देगी, जो कि हम फिर किसी और वीडियो में एक्सप्लोर कर सकते हैं। फ़िलहाल इस वीडियो के लिए हम ऐसा करते हैं कि इसके सरफेस से ही हम आपको आइडिया लग गया होगा कि ये ये चीज़ें ये वाली extension कर सकती है। अब चलते हैं हमारी दूसरी extension की तरफ। दूसरी extension का नाम है कीवर्ड्स एवरीवेयर। अच्छा, अब इस extension को भी आप जैसे ही सर्च करोगे सबसे ऊपर इसी का ही आ जाएगा वर्ड्स, और इसी को भी सेम ऐड टू क्रोम करके फिर ऊपर से ऐड extension का बटन आपने प्रेस कर देना है, तो ये जो है आपके पास ऐड हो जाएगी। ठीक है, जैसे आप इसको ऐड कर लेते हो तो अब जो है ना आप इसको रीड करना चाहो तो कर लो। इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मैं आपको बता देती हूँ। देखो, जिन लोगों को थोड़ा आइडिया है यूट्यूब का उनको ये बात जो है ना समझ आ जाएगी, बाकी हो सकता है दूसरे लोगों को ये बात समझ ना भी आए। जो टैग्स होते हैं ना वो आप कैसे लिखते हो, इस तरह से करके, ठीक है, लाइन वाइज इस तरह से लाइन आपकी जा रही होती है। ठीक है, अब जो टैग्स है वो लिमिटेड नंबर पे होते हैं, 500 और ऊपर कुछ होते हैं। ठीक है, लेकिन डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको 5000 वर्ड्स मिलते हैं। अब ये कीवर्ड्स एवरीवेयर क्या करेगा कि ये जो आ, ये जो है ना आपके पास कीवर्ड्स यहाँ पर शो हो रहे हैं, ये आपको लाइन वाइज शो करेगा, जो कि आप अपने टैग्स के अंदर ना भी लगाना चाहो तो आप अपनी डिस्क्रिप्शन में लगा सकते हो और ये बुरा भी नहीं लगेगा। बड़ी आसानी से आप ऊपर से कॉपी कर सकते हो और बिना खिचड़ी पकाए दो सेकंड के अंदर आपका काम हो सकता है और आपके कीवर्ड्स जो है वो मज़ीद बेहतर हो सकते हैं, ताकि कोई भी इंसान कोई भी वीडियो खोले ना तो उसको आपकी वीडियो लाजमी वहाँ पे नज़र आए। और मेन पॉइंट यही होता है कि आपकी वीडियो नज़र में आनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हो जितने भी इन्होंने चैनल के कीवर्ड्स लगाए हुए हैं, जितने भी आपने वीडियोस के कीवर्ड्स लगाए हैं वो सारे शो हो रहे हैं। अब चलते हैं हमारी तीसरी extension की तरफ, जिसका नाम है इन्हेंस extension. अब इसको भी सेम वही प्रोसीजर है, आपने सेम एज इट इज़ इसको सर्च करना है। सबसे पहली वाली जो सर्च आ जाएगी। अच्छा, इसमें ये चीज़ एक देखें, जो कीवर्ड्स एवरीवेयर है वो ना सिर्फ यूट्यूब के बल्कि दूसरी वेबसाइट्स के कीवर्ड्स भी आपको शो कर रहा है। तो अगर आप वेबसाइट के ऊपर भी कीवर्ड्स लगाना चाहो तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। अब यहाँ पर सेम एज इट इज़ वही प्रोसीजर हम फॉलो करेंगे। ऐड टू क्रोम किया और यहाँ पर ऐड टू extension कर दिया। ठीक है, इन्हेंस extension जो है ना ये बहुत फ़ायदेमंद रहती है आपको यूट्यूब को यूज़ करने के लिहाज से। काफ़ी लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हम यूट्यूब से स्क्रीनशॉट ले लें। मैं अपना मेन पॉइंट बताऊं तो मैंने इसको स्पीड बढ़ाने के लिए या कम करने के लिए रखा हुआ है, और साथ ही साथ मैंने पिक्चर क्लिक करने के लिए रखा हुआ है, और साथ ही साथ इसके और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप जब एक दफ़ा extension में जाओगे तो अपने फ़ायदे के मुताबिक और अपनी चीज़ों के मुताबिक जो है आप इस extension को जो है वो कारामद कर सकते हो। और आई बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पर रख के तो आपको पता चल जाएगा कि extension किस चीज़ के लिए है। तो आप जैसे जैसे नीचे आते जाओगे इस extension की सारी की सारी डिटेल उन्होंने दी हुई है ऑलरेडी, आप जाकर उसको चेक कर सकते हो और देख सकते हो कि क्या-क्या और आपको इसमें से फ़ायदे मिलेंगे। तो जैसे जैसे आप आई बटन पे क्लिक करते जाओगे वैसे वैसे ये आपको शो करता जाएगा कि क्या क्या ये वाला जो है लोगो वो extension के साथ कर सकता है। तो यहाँ पर मैंने फ़िलहाल तक ये वाली सेटिंग करके रखी हुई है अपने लिए, आप चाहो तो अपनी सेम भी कर सकते हो या फिर यही वाली सेटिंग आप भी कर सकते हो, इसमें कोई इश्यू नहीं है, आपकी प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है। अब नीचे तक एक लंबी सारी लिस्ट है जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पर लाइक आपको काफ़ी ज़्यादा इसका फ़ायदा मिलने वाला है इस एनहेंस YouTube extension वाला, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं बता दूं कि ये बिल्कुल भी पेड नहीं है, इसमें से कोई भी extension. अच्छा, अब हम चलते हैं हमारी चौथी extension की तरफ। अब यहाँ पर मैं आपको लेके चलती हूँ मेरी दी मोस्ट फेवरेट extension पे, जो कि है रैपिड टैग्स। और यहाँ पर सेम एज इट इज़ आपको वही करना है, आपको जस्ट ऊपर जाके रैपिड टैग्स लिखना है। जैसे आप लिखोगे सबसे पहली जो वेबसाइट है ये आपके पास आ जाएगी। और ये extension नहीं है, दरअसल ये वेबसाइट है एक, आपने इसका लिंक कॉपी कर लेना है, शॉर्टकट बता रही हूँ इसका आप अपने पास रखने का। लिंक कॉपी करके यहाँ पर ऐड शॉर्टकट के अंदर जो है आप इसका लिंक पेस्ट कर दो और ऊपर जाके रैपिड टैग्स लिख दो। एक क्लिक के अंदर ये वेबसाइट आपके सामने शो हो जाएगी और यहाँ पर डन लिख कर इसको प्रेस कर दो। अब जैसे ही आप रैपिड टैग्स को ओपन करोगे, इसके अंदर आप दुनिया जहान की जो चीज़ भी लिख दो ना, जो चीज़ भी लिख दो, ये उसके अच्छे से टैग जो है वो आपको शो कर देगा और आपकी ज़िंदगी बिल्कुल आसान हो जाएगी, ठीक है। मैं मोस्टली यहाँ से ही टैग्स उठाती हूँ, बस फ़र्क इतना होता है कि नकल के लिए अकल ज़रूरी है। और बस आपको ये करना होता है कि टैग्स को एक दफ़ा पढ़ लिया करें, उसके ऊपर अगर 2018, 90 या 20 की डेट लिखी हुई है, 21 की डेट लिखी हुई है, तो उसको चेंज करके 22, 23, 24 ना ऐसे करके चिपका दिया करें, आपकी बड़ी मतलब अच्छी वीडियो चली जाएगी 2-3 सालों तक, ठीक है। और उसके बाद भी अगर चले तो वेल एंड गुड, वरना वीडियोस तो इतने साल तक ही चलती हैं। फिर अच्छा, नेक्स्ट जो हमारी extension है ना वो है यूट्यूब एड्स कीपर। अक्सर ऐसा होता है कि हम वीडियो देख रहे होते हैं और हम लोग साथ-साथ में कुछ लिख रहे होते हैं या कुछ काम कर रहे होते हैं और वीडियो के अंदर चल जाती है ऐड और वो फिर मनहूस ऐड बंद भी नहीं होती है। तो ये उस मनहूसियत को ख़त्म करने के लिए बहुत अच्छा तरीका है। यहाँ पर आप आए और यहाँ पर इसको ऐड extension पे क्लिक करके same as it is add कर लीजिएगा। मेरे पास ऑलरेडी ऐड है ये हर ब्राउज़र में।
तो यहाँ पर आप YouTube ad auto skipper को ऐड कर सकते हैं अपने पास। जैसे कोई ऐड आएगी ये उसको फट से जो है ना पीछे कर देगा और आपकी ऐड स्किप हो जाएगी और, और आप आसानी से अपनी जो वीडियो होगी उसको एंजॉय कर सकोगे बिना किसी ऐड के। एक और extension है जिसके बारे में मैं आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझूंगी। ये दरअसल मैंने फाइव extensions के अंदर जो है नहीं रखी थी, इसके अलावा एक और extension रखी थी, लेकिन क्या हुआ कि वो हाल ही में फ्री से पेड हो चुकी हुई है, तो इसलिए फिर मैंने जो है extension की तरतीब तरतीब को थोड़ा चेंज कर दिया। लेकिन ये जो extension है ना वो बेहद ज़रूरी है। यूट्यूबर हो और उसके पास स्क्रीन रिकॉर्डर ना हो, ये पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की फ्री जो है आपके पास ये एक ऐप समझ लें, क्यों एप्लीकेशन है ये, क्योंकि इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आपको जस्ट क्या करना है, क्रोम पर जाना है, आई फन स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको लिख देना है और जो सबसे पहली वेबसाइट होगी आपने उसके ऊपर चले जाना है और यहाँ पर से जाकर आपने इसका लेटेस्ट वर्जन जो है उसको डाउनलोड कर लेना है। बहुत ज़बरदस्त है ये, इसको भी मैं तकरीबन सिक्स टू सेवन मंथ से जो है यूज़ कर रही हूँ और आपने मेरी शायद पिछली वीडियो में भी नोटिस किया होगा कि यही वाली जो स्क्रीन रिकॉर्डर है मैं उसको यूज़ करती हूँ और यह है भी एकदम फ्री और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छे फ़ीचर्स हैं जो कि किसी और वीडियो में डिटेल से ऑब्वियसली मैं आपको बताऊंगी। तो इसी के साथ अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।